मां के नवरात्रि आने वाले हैं और वहीं कोरोना काल के माहौल में देवी का यह मंदिर कैसे छुप सकता है, जहां पर शक्ति की आराधना का यह पर्व चिरकालीन चला आ रहा है। जिस माता के भक्त उसकी भक्ति में डूबे रहते हैं। मां चामुंडा की नगरी देवास के नाम से जग प्रसिद्ध टेकरी स्थल रक्तपीठ में गिना जाता है, जहां दो बहनों की कहानी बताई जाती है। यहाँ पर हनुमान लला, माँ काली, अष्टभुजा माता अन्नपूर्णा देवी और खोखो माता तुलजा भवानी माता और साथ ही में चामुंडा देवी का सिद्ध पीठ है। कई किदवतियां यहाँ पर गिनवाई जाती हैं, जहाँ पर जो राजा विक्रमादित्य के बड़े भाई भर्तृहरि के तपोस्थलीय देवास टेकरी रही है। तो वहीं साल भर यहाँ पर श्रद्धालु आते हैं, लेकिन नवरात्र के 9 दिनों में लाखों की संख्या में श्रद्धालु माता रानी के दर्शन करने यहाँ पर पहुँचते हैं। मगर कोरोना काल में अब स्थिति कुछ और ही है।
उसकी शरण में जो कोई आता है बस उसका ही रह जाता है। जहाँ पर माता सती के 51 शक्तिपीठों में से 7 पीठ मध्य प्रदेश में स्थित है, लेकिन एकमात्र रक्तपीठ देवास टेकरी पर स्थित है, जहाँ पर शक्तावतों की आराध्य देवी माँ तुलजा और माँ चामुंडा देवी, जिसकी महिमा से वेद पुराण भरे पड़े हुए हैं। ऐसा ही रक्तपीठ की कहानी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो नगरी देवास में या फिर यूँ कहें कि देववासनी में स्थित है। माँ चामुंडा और तुलजा भवानी की नगरी के नाम से विश्व प्रसिद्ध देवास नगरी टेकरी के चारों ओर बसी है, जहाँ पर किंवदंतियों के अनुसार यहाँ दो बहनों की गाथाएं हैं, जिनमें आपसी मतभेद के बाद दोनों एक दूसरे से विपरीत हो गई, जिसके बीच में पड़ी दरार की लकीर आज भी साक्षी है। यहाँ एक शंख द्वार है जो कि रपट मार्ग है, वहीं दूसरी सीढ़ी मार्ग है। ऐसे दो द्वार है पर मौजूद है, लेकिन हर वर्ष बढ़ती श्रद्धालुओं की भीड़ को देखते हुए दो द्वार और बना दिए गए हैं। यहाँ पर हर मंदिर समय चक्र की तरह सीधे हाथ पर मौजूद है, जहाँ पर वहीं पर मंदिर के पास अपना एक पानी का कुंड है। ऐसा माना जाता है कि हर मंदिर के पास का कुंड मौजूद देवी देवता का है, जहाँ वह स्नान किया करते थे। माता सती को लेकर जब भगवान शिव तांडव कर रहे थे तो उस वक्त चक्रधारी विष्णु भगवान ने अपने चक्र से सती के शरीर के टुकड़े करना शुरू कर दिए थे। जहां जहां वह अव्यय अंग गिरे वहां शक्तिपीठ हो गए, लेकिन जहां रक्त गिरा वह रक्तपीठ हुआ। ऐसा बताया जाता है कि यह माता सती का रक्त गिरा था, जिसके बाद से यह रक्तपीठ कहा जाने लगा। एक माँ चामुंडा के रूप में तो एक तुलजा भवानी के रूप में यहाँ देवियाँ स्थित है। बड़ी बहन माँ तुलजा भवानी धरती भूमि में समा रही थी तो माँ चामुंडा देवी पहाड़ से नीचे उतरते हुए जा रही थी, जो ऐसी ही मुद्रा में समा गई। मान्यताओं के अनुसार देवियाँ हर भक्तों की मुराद पूरी करती है।
यह पहाड़ अभ्रक का बना हुआ है जो रात में चांद की रोशनी में चमकता है। हालांकि इसका शरण भी हो रहा है और जिसे रोकने के लिए यहाँ पर जालियां लगाई गई है, जहाँ पर प्रशासनिक दृष्टि से यहाँ पर कोई माहौल दिखाई नहीं दे रहा है और साथ ही में तैयारियां भी न के बराबर की गई है। कोरोना काल के बढ़ते संक्रमण को लेकर मात्र पंडों को यहां पर पूजन के लिए अनुमति दी गई है। वहीं आगे की स्थिति कहीं नहीं जा सकती कि क्या होगा। मंदिर से जुड़ी क्या है पुरानी कहानी, आइए आपको बताते हैं मंदिर की पुरानी कहानी। दरअसल देवास स्थित मां चामुंडा और तुलजा भवानी का दरबार में देश खास विशेषता रखता है, जहां पर मां चामुंडा और तुलजा भवानी का यह मंदिर जग प्रसिद्ध है। बड़ी मां तुलजा भवानी है तो छोटी मां चामुंडा देवी है। दोनों देवियां सती के रक्त से जनी मानी जाती है, जहां पर इसलिए इसे रक्तपीठ भी कहा जाता है। तुलजा भवानी मां और चामुंडा मां दोनों दिन में 3 रूप बदलती है, बाल, जवान और साथ ही में वृद्ध स्वरूप माँ के देखे जा सकते हैं। मान्यताओं के अनुसार जो यहाँ 7 दिन पान का बीड़ा चढ़ाता है, माँ उसकी सारी मन्नतें पूरी करती है। वहीं मन्नतों के लिए उल्टा सतिया भी यहाँ पर बनाया जाता है, जहाँ पर जिसके बाद मन्नतें पूरी होने पर उसे सीधा किया जाता है, जो कि देवास माता टेकरी पर किया ही जाता है, जहाँ पर माँ हर मंदिर के पास में कुंड बना हुआ है जिसे देवी देवता स्नान किया करते थे। वहीं हर मंदिर में समय चक्र के अनुसार सीधे हाथ पर मौजूद है और माँ चामुंडा पवार राजवंश की कुल देवी हैं, जिनके द्वारा अष्टमी के दिन पूजा करने की मान्यता है। दो रास्ते यहाँ पर हैं, एक सीढ़ी द्वार है और एक शंख द्वार है, जिससे होकर श्रद्धालु यहाँ दर्शन करने पहुँचते हैं। हालांकि इस बार दर्शन प्रतिबंधित होंगे। ऐसा बताया जाता है कि गुरु गोरखनाथ की यह इष्ट देवी है। इस तपोस्थली पर विक्रमादित्य के भाई राजा भर्तृहरि ने तपस्या की थी और जिनकी गुफाएं उज्जैन में जग प्रसिद्ध है। और सदगुरु शीलनाथ महाराज ने भी यहाँ 20 वर्ष तपस्या की थी। वहीं शक्तावतों की आराध्य देवी मान्यताओं के अनुसार शक्ति की सर्वोच्च देवी है। यहाँ आदि काल से शक्ति की इस देवी की उपासना करने देश भर से माता के भक्त यहाँ आते रहते हैं। माता तुलजा भवानी व माता चामुंडा महारानी के नाम से विश्वविख्यात देवास का एक और नाम देववासिनी है, जहाँ पर सर्वोच्च पीठ, जहाँ नवरात्र के महापर्व पर लाखों दर्शनार्थियों की भीड़ रहती है, जहाँ प्रतिदिन हजारों लोग पैदल चलकर दूर दूर से मां के दरबार में माथा टेकने पहुंचते हैं। सैकड़ों भंडारों में से मां दरबार में पहुंचने वाले भक्तों की यहां अद्भुत सेवा और साथ ही में मां के जयकारों से गूंजती देवी नगरी में नवरात्र पर्व पर सज धज कर तैयार रहती है। वहीं अब माहौल कुछ फीका है। मंदिर के पट पूजन के लिए खोले जा रहे हैं, जिसमें पंडित और कुछ आम लोगों को जाने की अनुमति दी गई है। इस कोरोना महामारी ने भक्ति के रंग को बदल कर रख दिया है। इधर पुजारी, श्रद्धालु और मौजूद लोगों ने भी बंद रहने के आदेश पर दुख जताते हुए बताया कि कई श्रद्धालुओं का प्रवेश निषेध रहेगा। दर्शनीय व्यवस्थाओं के आदेश अभी तक जारी नहीं किए गए हैं, इसलिए भक्तों के लिए कहीं ना कहीं निराशाजनक बात भी है। हालांकि कोविड की चेन को तोड़ने के लिए प्रशासनिक दृष्टि से मंदिर में दर्शन प्रतिबंध रहने के निर्देश हैं। KNN news के लिए देवास से अमित बागलेकर की रिपोर्ट।